अलो स्टुडेंट्स, वेलकम इन बार बारती पुबल इंटर कॉलेज लिटेल क्लासेस आज का जो आप लोगा टॉपिक है वो मैं फिजिक्स से ले रहा हूँ यह टॉपिक है इलेक्ट्रिक्सिटी इलेक्ट्रिक्सिटी मतलब बैद दूथ प्लासेस का टॉपिक है वैसे तो हम सभी इस वर्ड से फैमिलियर हैं के इलेक्ट्रिक्सिटी क्या होती है लेकिन इसमें जो टॉपिक्स हैं वो देख लीजे टाइप्स ओफ इलेक्ट्रिक चार्ज कंडॉक्टर्स एंड निसलेटर्स Electric potential and potential difference Electric current Electric circuits Circuit symbols and circuit diagrams जो आपको बहुत important तरीके से पढ़़िना है Relationship between Current and potential difference जिसे Ohms law ही बोलते हैं वह जदे important है ये इसको अपंदर लान कर ले ant कर लेना और इस topic को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे के पूपर में आजी वीडियो बनाऊंगा रस्तेंस फान्दक्तर फेक्टर साफट इस फिड एक्टर रस्तीं से प्रेस्टिविटी कोम्टिशंन एक जिस्तेंस और रसिस्टर के सीरी जिलेक्ट्तर पावर एकमर्शियर उनिक बेट्र चार्ज heating effect of current and its application यानि वैद्दुत आवेश के प्रकार conductors यानि सुचालक, insulators यानि कुचालक electric potential यानि वैद्दुत विवव और विववांतर विद्दुत धारा विद्दुत धारा उसमें उप्योग होने वाले symbols यानि चिन और circuit के डाइग्राम्स relationship between current यानि वैद्दुत धारा और वैद्दुत विवव में संबंद जैसे हम Holmes law, Holmes के नियम से जानते हैं resistance of a conductor resistance यानि जो हमारा चालक है उसका प्रतिरोध कितना है प्रतिरोध, factors affecting the resistance of a conductor resistivity यानि प्रतिरोध अक्ता combination यानि जो हमारे प्रतिरोध है, जो हमारे resistance है उनका combination दो करवों में, series में और parallel में series यानि श्रीडी क्रम, parallel यानि समांतर क्रम electric power यानि वैद्द शमता and commercial units यानि वेवसाय में, वेवसाइक जो उसकी units होती है, वेवसाइक में जो हम यूज करते हैं, जैसे होर्स पावर होती है, किलो वाट होती है, मेगा वाट होती है, और heating effect of current and application यानि वैद्द धारा के उश्मी प्रभाब और उसके उप्योग, आपना टॉपिक्स रखरते हैं, electricity is an important source of energy in the modern times, आज के योग में बिना वित्वत के हम कुछ भी नहीं सोच सकते हैं, विशेध हैं रखने वाली बात है है, electricity is used in our homes, in industry and in transport, आज हम electricity का उप्योग, industry यानि ब्यवसाओं में करते हैं, और transport यानि परीवेन में भी करते हैं, आज मारे गाड़ियां विद्वत सी चलती हैं, for example, electricity is used in our homes for lightning, operating fence, उजेला करने के लिए, बंके चलाने के लिए, और कई चीज़ें करम करने के लिए, in industry, electricity is used to run various types of machines and in transport sectors, electricity is being used to pull electric trains, आज के समय में, हमने देखा कि हमारे जो ब्यवसाओं हैं, वो ट्रेनों पर हाधर्यत हैं, electric trains पर, electric trains के लिए electricity चाहिए होती है, is being used to pull electric trains, in this chapter, we will discuss electric potential, electric current, electric power and the heating effect of electric current, in order to understand electricity, यही सारे topic जो मैंने आपको पक्तनारिय बढ़ाए हैं, वही सारे topic में हिंदी में भी इसम टॉपिक वीडियो में डाल रहा हूँ, if we bring a plastic comb, अब हम एक चीज रिस्ता सकते हैं, पहले वाले बाद important समझने वाले बाद, अरस के बाद फिर आप इसको आगे बढ़ाएंगे, if however the comb is first rubbed with dryer, लेकिन अधियम उसी कंगे को, उसी कंगे को हमने बालों से रगड़ने हैं, और बालों से रगड़ने के बाद, फिर हम उस कागश के पास लेके जाएं, तो हम देखेंगे, कुछ tiny pieces, यानि पेपर के कुछ छोटे टुपड़े, उस कंगे से चुपग जाते हैं We find that the comb now attracts the piece of paper towards itself, these observations are explained by saying that initially the comb is electrically neutral, यानि बैद्यद दासीन था, लेकिन जो हमने उसी मने बालों से रगड़ दिया, तो हो क्या हो गया, आवेशेत हो गया, यानि electrically charged हो गया, These observations are explained by saying that initially the comb is electric and neutral, so it has no effect on a tiny piece of paper, this electrically charged comb exerts an electric force, spec electric force लग गया, बैद्यद बल लग गया, on tiny pieces of paper and attracts them, similarly a glass rod, जो हम एक glass rod ले लेते हैं, कांच की छड़ लेते हैं, और कांच की छड़ को एक silk cloth, यानि रेशम के कपड़े से लगते हैं, and an ebonite rod rubbed with woolen cloths, और ebonite rod को, जब हम woolen cloths, यानि उनी कपड़े से रगड़ते हैं, तो उस पर भी एक charge आवेशित हो जाता है, उस पर भी एक charge exist हो जाता है, charge यानि आवेश, small pieces of paper, वो भी कर लेता है, small pieces of paper को attract कर लेता है, and set to have electric charge, इसी चीज़ को हम electric charge कहते हैं, types of electric charge के बारे मतादू मैं आपको दो type के electric charge होते हैं, जो experimentally proved होते हैं, एक positive charge होता है, और एक negative charge होता है, thank you इस वीडियो को अच्छे से देखे हैं, और जो भी इस problem होई हो मुझसे discuss करें,